Hello friends, exam preparation में एक बार फिर से मैं प्रियंका आप सभी का स्वागत करती हूँ। RO aro 2023 या फिर UP PCS pre exam अगर आप देने वाले हैं तो ये क्लास आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जो भी बच्चे न्यू हैं उन्हें बता दूँ, यूपीपीएससी से रिलेटेड आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो कंप्लीट जीएस आप यहाँ पर देख सकते हो। latest trend और pattern के अकॉर्डिंग ये पूरी क्लासेस आपको दी जा रही है जहाँ पर आप कंप्लीट जीएस देख सकते हो। तो आज हम लोगों ने जो टॉपिक लिया है वो है विश्व की प्रमुख जनजातियाँ और इसको आप मेरे साथ कंप्लीट करेंगे। इसके साथ साथ RO aro का एग्ज़ाम बहुत ही नज़दीक है, 20 से 22 दिन टाइम अब बचा हुआ है, बहुत ही कम समय है। तो उसकी प्रिपरेशन के लिए आप RO aro के previous year question कराए गए हैं, चैनल पर प्लेलिस्ट बनी हुई है, उनको कीजिए। और उनके साथ साथ अभी टॉप थाउजेंड क्वेश्चन मैं करा रही हूँ जो एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, उनको भी सॉल्व करते रहिए। तो चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। कोई भी प्रॉब्लम है आप कमेंट कीजिएगा, मैं हेल्प कर दूंगी। अगर आपको प्लेलिस्ट की या कोई भी नीड है तो आप मुझसे बात कर सकते हैं कमेंट के थ्रू। तो विश्व की प्रमुख जनजातियां हमें पढ़नी है। पिछली क्लास में मैंने कुछ जनजातियां कराई थी, उनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट बता दिए थे। ये नेक्स्ट पार्ट है इसका। अगर आपने पिछली क्लास नहीं देखी है तो वो क्लास ज़रूर देखिए। इसके बाद आप ये आगे पढ़ेंगे तो आपको आसानी से समझ में आएगी। आप इनकी लिस्ट अपने पास बना सकते हो, शॉर्ट नोट्स प्रिपेयर कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली जो जनजाति है वो है एस्किमो। लास्ट क्लास में भी इसको डिस्कस किया था। अमेरिका के उत्तर पूर्व में स्थित ध्रुव से सटे ग्रीनलैंड से पश्चिम में अलास्का तथा कनाडा के टुंड्रा प्रदेशी क्षेत्रों में रहने वाली है ये जनजाति और Mongoloid प्रजाति के होते हैं ये एस्किमो। नेक्स्ट है Khirgiz. ये कहाँ निवास करते हैं? मध्य एशिया में किर्गिस्तान गणराज्य में। Khirgiz कहाँ पे? किर्गिस्तान वाले क्षेत्र में। बद्दू याद करिए अरब के उत्तरी भाग में। हमद और नेफद का जो मरुस्थल है वहाँ पर बद्दू जनजाति पाई जाएगी। फिर है एल्गोंकियाई। ये कनाडा में ओटावा नदी की घाटी में रहने वाले इंडियन होते हैं एल्गोंकियाई। फिर है सेमांग। ये मलाया के पर्वतीय भागों में पाए जाते हैं, उत्तरी पेराक, केदा, केलंतान, मैगान और पैहांग। ये आपको याद रखना है। फिर है एल्कालूफ। ये दक्षिण अमेरिका के दक्षिण में टिएरा दल फ्यूगो में रहने वाले लोग हैं। फिर है एमेरिंड। ये अमेरिका की एक जनजाति है। एंसिती है, ये घाना के शांति पठार पर रहने वाली जनजाति, इसलिए इसका नाम भी एसेंती याद रखिए। इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट बंटू। ये Negrito जनजाति का परिवार होता है जो अफ्रीका के भूमध्य रेखी भागों में रहते हैं। किक्यू, जुलू, गानी, गांडा ये आदि इनकी जनजाति होती है। तो इनको ज़रूर याद रखिए। जैसे कि एस्कीमो हो गई, Khirgiz है, बद्दू है, सेमांग है, फिर बंटू है, ये इंपॉर्टेंट हैं। अगली देखिए बुशमैन है। ये दक्षिण अफ्रीका के कालाहारी मरुस्थल में निवास करने वाली जाति है बुशमैन। अब बसुतोलैंड, नेटाल, अफ्रीका, जो कि दक्षिण अफ्रीका में है, नेटाल वाला क्षेत्र, जिम्बाब्वे, स्वाजीलैंड, बोत्सवाना तथा नामीबिया, इन सभी क्षेत्रों में ये पाई जाती है। तो खासकर याद रखिए बुशमैन कहाँ पाई जाएगी? दक्षिण अफ्रीका के जो कालाहारी मरुस्थल है उसके आसपास का क्षेत्र है, वहाँ पर ये मिलेगी। नेक्स्ट है पिग्मी। ये भी इंपॉर्टेंट है। कांगो बेसिन के कांगो गणराज्य में जायरे, कांगो, गैबन, युगांडा यहाँ पर मिलेगी।
सकाई याद करिए, मलाय प्रायद्वीप के वनों में। बोरो है, दक्षिण पूर्वी कोलंबिया तथा ब्राज़ील के समीपवर्ती क्षेत्र में रहने वाले लोग होते हैं। फिर है मसाई, ये टंगानिका, केन्या या फिर पूर्वी युगांडा के पठारी क्षेत्र में पाई जाती है। बरियाट्स है, मध्य एशिया में रहने वाली जनजाति है। फिर है बिंदुबू, पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया की ये भी जनजाति है। फिर है चकुची, ये साइबेरियाई अमेरिका के लोग होते हैं जो चुकची प्रायद्वीप में रहते हैं। फिर है कोसैक्स, ये दक्षिण व पूर्वी सीमांत के निवासी होते हैं। इसमें बुशमैन, पिग्मी और सकाई और उसके साथ साथ बोरो मसाई, ये याद रखनी है। इधर से मैंने बताया एस्कीमो, Khirgiz, बद्दू, सेमांग और बंटू। ऐसा नहीं कि कोई पढ़नी नहीं है, सारी पढ़नी है, लेकिन यहाँ पर मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट वाली भी आपको बताती चल रही हूँ, जहाँ से प्रश्न पूछे भी गए हैं पिछले exams में। अब नेक्स्ट है बाटवा, अफ्रीका के कंसाई प्रदेश में रहने वाली ये पिग्मी जनजाति है। अब ओरिजिन्स है, ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासी होते हैं। अचुआ है, बेल्जियम, कांगो के पिग्मी लोग होते हैं। एटा याद रखिए, फिलीपींस के पर्वतों पर रहने वाली Negrito लोग हैं ये। आइनू याद रखिए, जापान के मूल निवासी। बेजा, ये नील नदी और लाल सागर के मध्य रहने वाली खाना बदोश चरवाहे होते हैं, बेजा जनजाति। बर्बर याद रखिए, उत्तर अफ्रीका में त्रिपोली के पश्चिम में निवास करने वाले काके साहब लोग होते हैं, ठीक है। ब्लैक फेलो याद रखिए, ऑस्ट्रेलियाई आदिवासी हैं। हैसला ब्रिटिश जनजाति के किंटल लोग हैं। हन है, हन जनजाति संभवतः चीन के मूल निवासी होते हैं। फिर है हाउसा, नाइजीरिया के मूल निवासी हैं। होपी, होप में ई लगा दीजिए, होपी हो गई। और ये कहाँ की है? संयुक्त राज्य अमेरिका के पूर्वी एरिजोना प्रांत में रहने वाली जनजाति है। फिर है हो, हो के बारे में कौन नहीं जानता। हो जनजाति संयुक्त राज्य अमेरिका के ओलंपिक प्रायद्वीप में रहने वाले इंडियन लोग हैं, इंडियन लोग हैं इसलिए आपको पता होना चाहिए हो। फिर है होटेंटॉन्ट, दक्षिण अफ्रीका के वे लोग जो बुशमैन और बंटू लोगों से काफ़ी मिलते जुलते हैं, उन्हें क्या बोल दिया? होटेंटॉन्ट। फिर है इंका, दक्षिण अमेरिका के पीरू देश की जो कुलको घाटी है वहाँ पर चवान जाति पाई जाती है, इंका। अच्छा नाम है इंका, याद कर सकते हैं। फिर है दयाक, बोर्नियो में रहने वाला एक वर्ग है दयाक। फेला, फेला याद रखिए, मिस्र का एक खेतीहर मजदूर है, ये याद रखिएगा फेला क्या है। फिर है फिन, फिन कहाँ पे पाई जाएगी? फिनलैंड में तथा पंपास क्षेत्र में रहने वाली जाती है। फिन के बाद फूला याद करिए, फा फा से सब एक ही पास आ रही हैं। फिन हो गई फिनलैंड में, और फिर फूला याद रखिए। अफ्रीका नीग्रो तथा भूमध्य सागरी कॉकेसॉइड सम्मिलित सूडानी लोग हैं। कौन? फूला। फूला तो फिर फुलैनी भी आ गई। उत्तरी नाइजीरिया के आसपास के लोग हैं कौन? फुलैनी। गबोन, फिर है गैबन राज्य के नीग्रो लोगों का एक प्रकार है। तो कुछ नाम देखिए मिलते जुलते हैं तो भी याद किए जा सकते हैं। फिर हाइडा याद रखिए, ब्रिटिश कोलंबिया और प्रिंस ऑफ वेल्स द्वीप की जनजाति है। हांका पीत नदी के मैदानी भाग के लोग जो हाका जनजाति के हैं, ये कहाँ होते हैं?
ये होते हैं हांका। नूबा याद करिए, सूडान के मूल निवासी हैं। Khirgiz इंपॉर्टेंट अभी पढ़ा था, मध्य एशिया में रहने वाली जनजाति है। मंगोलियन, मंगोलिया के मूल निवासी हैं। नवाहो, यह जनजाति संयुक्त राज्य अमेरिका के एरिजोना तथा उत्तरी न्यू मैक्सिको प्रांत में वास करती है। नडोंगा है, यह जनजाति अंगोला के समीपवर्ती क्षेत्र में रहती। फिर डोरोवा है, आखेटक प्रवृत्ति के लोग हैं और कीनिया के उत्तर में ये लोग निवास करते हैं। इसके बाद है इन्यूट, उत्तरी अमेरिका के एस्किमो में। जैकुंडा उत्तरी ब्राज़ील की जनजाति है। काफिर दक्षिण अफ्रीकी घास के मैदान के निवासी हैं। कैम्सिन याद रखिए, साइबेरिया की येनिसी नदी के ऊपरी भाग में निवास करने वाले सैमोइड लोग होते हैं। कंबा मध्य कीनिया के बंटू लोग हैं। काराकल्पक अरल सागर के समीप रहने वाली तुर्की जनजाति होती काराकल्पक। फिर है कारा किर्गिज, कारा कारा साथ में आ रहे हैं। कल्पक कहाँ है? अरल सागर के पास तुर्की जनजाति है। और कारा किर्गिज कहाँ की है? थ्यानसैन तथा त्यानसैन बोल सकते हैं, पमीर पठार पर रहने वाले मंगोलों से मिलती जुलती किर्गिज लोग होते हैं। निग्रीलो है, निग्रोइड जो बुशमैन पिग्मी सदस्य हैं तथा अफ्रीका में पाए जाते हैं। नॉर्डिक इंपॉर्टेंट है, याद रखिए, श्वेत प्रजाति समूह है जो नॉर्वे, स्वीडन, डेनमार्क, फिनलैंड तथा आइसलैंड में ये लोग पाए जाते हैं। पापुआन जैसे नाम से ही आपको पता चलता है पापुआ का मूल निवासी है। फिर है फोनेशियन, ये प्राचीन फोनेशिया के मूल निवासी हैं। पोकोमो कीनिया में बंटू सदस्य लोग होते हैं, अफ्रीका में ये रहते हैं। फिर है क्विचुआ, मध्यवर्ती जो पीरू के जनजाति लोग हैं वो क्विचुआ कहलाते हैं। यहाँ पर हमारे यहाँ जैसे केचुआ होता है, बस उसी में क्वी लगा दीजिए, मध्यवर्ती पीरू में पाए जाएंगे। फिर है कुंग, दक्षिण अफ्रीका के ओमटैको नदी घाटी की एक तरह की ये जनजाति होती है कुंग। फिर है सेमॉइड, ये तैमूर प्रायद्वीप में पाए जाते हैं, श्वेत सागर और उत्तरी सागर के तट पर और द्वीपों के किनारे वास करने वाले लोग हैं जो मुख्यतः क्या होते हैं, आखेटक होते हैं और पशुपालक भी होते हैं। नेक्स्ट देखिए किक्यू, ये कीनिया के कृषक जनजाति है, नीग्रो जाति के लोग। कुबू है सुमात्रा की जनजाति। कुमाशो है जापान के क्यूशु द्वीप में रहती है। कुलामन है दक्षिण मिंडनाओ जो कि फिलीपींस के मूल निवासी हैं। फिर कुर्द देखिए, कुर्द कहाँ है? ईरान, इराक, अर्मीनिया, अजरबैजान जो बड़े पठारी क्षेत्र हैं वहाँ पर रहने वाली ये जनजाति है। फिर लाई, म्यांमार के चिन पहाड़ियों में रहने वाली जनजाति है लाई। लैप्स याद रखिए, ये भी इंपॉर्टेंट है, लैप्स को याद कर लीजिए। दक्षिण स्कैंडिनेवियाई उत्तरी रूस के कोला प्रायद्वीप की जनजाति जो मत्स्य संग्रहण, रेनडियर पालन तथा शिकार से अपना जीवन ये यापन करते हैं। फिर माओरी है, ये भी इंपॉर्टेंट है, न्यूजीलैंड के मूल निवासी हैं। नेक्स्ट है याकी, संयुक्त राज्य अमेरिका के न्यू इंग्लैंड प्रांत के देशज निवासी हैं। यारुवा मध्य पूर्वी गिनी तट के नीग्रो जनजाति है। युमा उत्तरी अमेरिका में है, दक्षिणी पश्चिमी मैक्सिको एवं कैलिफोर्निया में रहने वाले ये इंडियन लोग हैं युमा। युगुर देखिए, उत्तरी पूर्वी एशिया के यायावर चारावाह लोग हैं युगुर।
शान, शान कहाँ पाई जाएगी जनजाति? दक्षिण चीन, असम, म्यांमार, थाईलैंड और इनकी क्या है? एक Mongoloid प्रजाति। स्वाहिली याद रखिए, जंजीबर और निकटवर्ती तट पर रहने वाले बंटू लोग हैं। अभी बंटू हम लोगों ने ऊपर पढ़ा था। ततार याद रखिए, इंपॉर्टेंट है, साइबेरिया में रहने वाले लोग होते हैं। टांगन, ये दक्षिण पश्चिम प्रशांत महासागर में तांगन द्वीपों के आदिवासी लोग हैं। फिर है टुंगस, ये पूर्वी साइबेरिया में रहने वाला यायावर समूह है। उइघर इंपॉर्टेंट है, तारिम बेसिन के नकली स्थानों में रहने वाले ये जन समूह हैं। कौन? उइघर। उल्वा याद करिए, निकारगुआ और हांडुरास में। Vedda, Vedda इंपॉर्टेंट है, पूछी जाती है। श्रीलंका के निवासी हैं Vedda, ठीक है। फिर है जिंका, ये अफ्रीका के केप प्रांत में जुलू लोगों से संबद्ध लोग हैं। ये दोनों इंपॉर्टेंट है, एक Vedda, दूसरी हो गई जिंका। जुलू लोग होते हैं, जुलू करके भी पूछा जा सकता है। इसके बाद याकूत याद रखिए, उत्तरी पूर्वी साइबेरिया के तुर्की लोग हैं जो पशुचारण, शिल्प और व्यापार में लगे हुए हैं। यूपी के याद रखिए, इंपॉर्टेंट है, वे लोग अलास्का और पूर्वी रूस में निवास करते हैं। क्या बोल रहे हैं इनको? यूपिक और माया भी। मध्य अमेरिका के आदिवासी इंडियन हैं जो कि मैक्सिको, ग्वाटेमाला और होंडुरास में पाए जाते हैं। तो मैंने कौन कौन से बोले हैं यहाँ पर, इसमें से आपको याद रखना है Vedda, जिंका, उइघर याद रखना है, यूपी की याकूत और माया देख लीजिए, इधर से लैप्स याद रखना है, युमा युगुर भी देख लीजिए और मायू-, माओरी। युगुर के बाद देखिए यूइत है, ये साइबेरिया और अलास्का के सेंट लॉरेंस द्वीप के एस्किमो लोग हैं। फिर यूरुक है, अनातोलिया पठार पर रहने वाली यायावर जाति है। जुलू, जुलू इंपॉर्टेंट है, दक्षिण अफ्रीका में नेटाल प्रांत में पाए जाते हैं, ठीक है। जेमी याद रखिए, असम और म्यांमार के सीमांत क्षेत्र में लगे रहने वाले लोग हैं। फेल्ला ये कहाँ पाए जाएंगे? मिस्र की नील नदी घाटी के खेतिहर होते हैं। आयनू जापान में होते हैं। नेक्स्ट है मैस्टिजो, मैक्सिको के। मुलातो है ब्राज़ील के। शलियट हैं दक्षिण पूर्वी अलास्का और तटवर्ती क्षेत्र के। टुटसिस हैं मध्य अफ्रीका के। Negrito अभी हम लोगों ने पढ़ा था, ओशेनिया और एशिया के पूर्वी द्वीप समूहों में पाए जाते हैं। बौने होते हैं, निग्रोइड लोग होते हैं। रेड इंडियन के बारे में जान लीजिए, उत्तरी अमेरिका के मूल निवासी हैं जो आकार में Mongoloid प्रजाति से संबद्ध लगते हैं और यह नाम कोलंबस यूरोपीय जो था उसके द्वारा दिया गया था रेड इंडियन। तो ये हो गई इंपॉर्टेंट जनजातियाँ। आपको सारी मैंने पढ़ा दी हैं, पूरा वीडियो देखिए, एक दो बार रिपीट कीजिए, लेकिन जो मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट या इंपॉर्टेंट बोला है उनको तो रट डालना है, उनको बिल्कुल भी नहीं बोलना है क्योंकि प्रश्न वहीं से बनते हैं। तो सारी जनजातियाँ इंपॉर्टेंट है, मैं ये नहीं बोलूँगी कि कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ये वीडियो है कि आपकी इससे बाहर क्वेश्चन नहीं जाने चाहिए। और आप पिछले पेपर उठा करके देखेंगे तो जनजातियों से प्रश्न आए हैं, वो चाहे इंडियन आप पढ़िए टाइप्स या फिर आप यहाँ पर पढ़िए वर्ल्ड की, तो सारी इंपॉर्टेंट है। यहाँ से क्वेश्चन आने की भी संभावना है, तो पूरे अच्छे से कंप्लीट करिए। बहुत लंबा वीडियो मेरा नहीं होता और मैं वीडियो के टाइम पे जब पढ़ा रही होती हूँ तो मैं कोई इधर उधर की बात भी नहीं करती हूँ, क्योंकि आप इतना कंटेंट बहुत अच्छे से पढ़ लीजिए, तो इसमें आपका डिस्टर्बेंस नहीं होना चाहिए। थोड़े से ही टाइम में आप देखते हैं अच्छे अच्छे टॉपिक प्रिपेयर कर चुके हैं, लगभग सेवेंटी, सेवेंटी वन क्लासेस हो चुकी हैं और ये क्लासेस आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं।
एक एक टॉपिक आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो आप वीडियो को अच्छे से देखिए, रिपीट कीजिए, जो पहले आप पढ़ चुके हैं उसको बार बार रिवाइज़ कीजिए। मैं बार बार बोलूँगी आप रिवीजन कीजिए, अदरवाइज़ आपको भूल जाएगा। तो सारे वीडियोस आपको प्लेलिस्ट में अवेलेबल हैं, कोई प्रॉब्लम है आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं हेल्प करूँगी। ओके, तो आपको ये वीडियो सारे कंप्लीट करने हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना है और लोगों को शेयर करते रहिए और लोगों को भी साथ में जोड़ते रहिए। सुझाव भी दे सकते हैं कि कैसा लग रहा है आपको वीडियो। तो अगले वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन प्रेस करना है और ऐसी और टॉपिक के साथ मिलती हूँ नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए धन्यवाद।